दोस्तों, आज मैं आपको बता रही हूँ तीन ऐसे ज़बरदस्त रामबाण और इजी योगासनों का अभ्यास, जिनकी मदद से अगर आपको Constipation की समस्या है, कब्ज़ की समस्या है, तो उससे निजात मिलेगी, उससे छुटकारा मिलेगा। तो आपको करना क्या है कि वीडियो को अंत तक देखना है, हर एक स्टेप्स को अच्छी तरीके से समझना है। चैनल में नए आए हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाइएगा। अगर आप नीचे घंटी का निशान दबा देते हैं ना, तो मेरी नेक्स्ट वीडियो मैं कभी भी अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल या लैपटॉप में आसानी से मिल जाएगा और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सबसे पहले जिस आसन का हम अभ्यास करेंगे इसका नाम है मलासन। मलासन का अभ्यास करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली स्क्वाटिंग पोजीशन पर बैठ जाना है और इसको बहुत से लोग एशियन स्क्वाट्स के नाम से भी जानते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। तो आराम से आपकी पूरी बॉडी का वेट आपके दोनों पैर के पंजों पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। एड़ियां, आपके पूरी सारी उंगलियां, पैर का पंजा नाइसली मैट पर आपने रखा हुआ है। और अब क्या करना है कि बहुत से लोगों को आ, हिप्स में बहुत ज़्यादा स्टिफनेस होगी या घुटनों में दर्द होगी या बुज़ुर्ग होंगे जो फ्रीक्वेंटली मैट पर ऐसे नहीं बैठते स्क्वाटिंग पोजीशन पर, वो ज़रा रुके क्योंकि मैं कुछ मॉडिफिकेशन भी आपको बताऊंगी। तो इस तरीके से आपने दोनों घुटनों को बाहर की तरफ ऐसे पुश करना है, इस तरीके से अपनी एल्बोज की मदद से ऐसे, और दोनों पाम्स को, दोनों हथेलियों को छाती के सामने ऐसे जोड़ लेना है, ठीक है। अगर ये ना कर पाएँ तो कोई बात नहीं, दोनों शोल्डर्स को अंदर कीजिए, घुटनों को बाहर की तरफ करिए और दोनों हाथों को आप चाहें तो मैट पर रख लिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव तो इसमें यह है कि आप डीप स्क्वाटिंग पोजीशन पे बैठेंगे ताकि पूरी पेल्विक रीजन पर ब्लड फ्लो इंप्रूव हो, हिप्स अच्छी तरीके से ओपन हो। और जब आप इस तरीके से बैठते हैं तो आपके रेक्टम जो लोअर एरिया है ना, जहाँ से हम स्टूल पास करते हैं, वहाँ पर ब्लड फ्लो इंप्रूव होता है और वहाँ पर प्रेशर बनने के कारण आप आसानी से मल को त्याग करते हैं। आपने देखा होगा हमारे मोस्ट ऑफ इंडियन जो टॉयलेट्स हुआ करते थे, मैं थे इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि अब मोस्ट ऑफ लोग वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोगों की तो हेल्थ कंडीशन होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे ही वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको Constipation की समस्या आपको, आपके बच्चों को और आपके परिवार में किसी को, किसी को ना हो, तो हमेशा इंडियन टॉयलेट्स का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये हमारी नेचुरल पोजीशन है बैठने की। जब भी बच्चे जो हैं माँ के गर्भ में होते हैं, पेट में होते हैं, तो उनके बैठने की पोजीशन ही, हम सभी जब पैदा हुए थे माँ के पेट में थे तो हमारी बैठने की पोजीशन ही कुछ इस तरीके की थी। तो ये हम, हमें प्रकृति ने इस तरीके से डिज़ाइन किया है, इसीलिए इसके साथ छेड़छाड़ ना करें और कोशिश करें कि अगर आप मलासन में नहीं बैठ पा रहे हैं तो अपने पैरों को तैयार करें, एंकल्स को मजबूत बनाएं, घुटनों को मजबूत बनाएं।
और इस तरीके से इस पोजीशन में कम से कम मिनिमम मिनिमम आपको एक मिनट बैठना है और अगर पाँच मिनट तक बैठ सकते हैं तो बैठें। इस अभ्यास को सुबह जैसे ही आप उठे वैसे ही इस पोस्चर में बैठ जाएं। और अगर आप इसमें और भी ज़्यादा बेनिफिट चाहते हैं तो कम से कम 200 सौ एम एल, 250 एम एल हल्का गुनगुना पानी पिए और इस पोस्चर में बैठ जाएं। देखिएगा कुछ ही देर में आपको पॉटी आना, आने का ऐसा एहसास हो रहा है और आप आराम से अपने मल को त्याग कर सकते हैं। और अगर पॉटी नहीं भी आ रही है तो आप कोशिश करें अपने शरीर को ऐसे ट्रेन करें कि आपको हर रोज़ सुबह पॉटी आ जाए। इसके लिए हमें ट्रेनिंग देनी होगी अपने आप को। जैसे कि हम घर में नया पप्पी लाते हैं ना, तो कैसे उसको ट्रेन करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें देते हैं तो वो ट्रेन हो जाता है। ऐसे ही हमारा शरीर है कि इसको आप जिस सांचे में ढालना चाहें वो उस सांचे में ढल जाएगा। तो आपको सुबह सुबह इस तरीके से बैठ जाना और थोड़े दिन बाद आपकी आदत ऐसी हो जाएगी कि ऑटोमेटिकली आपका प्रेशर बनने लगा है। तो ये हो गया मलासन का अभ्यास। अब देखिए, बहुत से लोगों के लिए बड़ा चैलेंजिंग होगा कि आप इस तरीके से मलासन में आसानी से बैठ जाएं। तो हम क्या करेंगे, मेरे पास इस तरीके की एक योगा ब्लॉक है, दो योगा ब्लॉक है। अगर आपके पास ऐसे योगा ब्लॉक नहीं है तो आपके आसपास ईंटें होंगी जिससे घर बनाते हैं ना, ब्रिक्स, वो होंगी, आप वो अरेंज कर ले, तीन, चार, पाँच, जितनी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी हो। अभी आपको समझाने के लिए मैं दो योगा ब्लॉक का इस्तेमाल करूंगी। तो ये उन लोगों के लिए है जिनको घुटने में दर्द है, जिनकी एंकल्स में पेन है, बुजुर्ग हैं या ओबेसिटी की समस्या है, या कि फिर स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है या बिगनर है। तो आपको करना क्या है कि आपने इस तरीके से योगा ब्लॉक्स को रखा एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से, ठीक है ना। और फिर उसके बाद आप क्या करेंगे कि ऐसे आप इन योगा ब्लॉक्स के ऊपर बैठ जाएंगे, ठीक है। देखिए साइड से देखिए, ऐसे इस तरीके से बैठेंगे। और फिर क्या करना है, घुटनों को बाहर रखना है, शोल्डर्स को अंदर करके रखना है, ताकि आपका जो पेट है ना, ये पेट आगे की तरफ हो और आपकी स्पाइनल कॉर्ड जो है वो सीधी हो। पीछे देखिए मेरी स्पाइनल कॉर्ड कैसे सीधी है और पूरी बॉडी का वेट दोनों पैरों पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है इस तरीके से। तो कुछ दिनों का अभ्यास इस तरीके से करिए, देखिए कुछ ही दिनों में आपके हिप जॉइंट्स कैसे ओपन होने लगते हैं और पैरों में भी मजबूती आने लगेगी इस तरीके से। इसकी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो कोई छोटी टेबल इस्तेमाल कर लीजिए और ऐसे। चलिए सीखते हैं दूसरे पोस्चर का अभ्यास। चूंकि आप मलासन आसानी से सीख गए हैं तो इस पोस्चर का अभ्यास करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब हम अभ्यास कर रहे हैं वायु निष्कासन का। तो इसके अभ्यास करने के लिए वापस से हमने बैठ जाना है मलासन की पोजीशन पे इस तरीके से।
सो, वही सारे स्टेप्स का को करते हुए दोनों पैर पैर की एड़ियां अंदर की तरफ और अंगूठे बाहर की तरफ, दोनों पाम्स को हमने इस तरीके से अपने मैट पर रखा और फिर उसके बाद अपने हिप्स को बहुत अच्छी तरीके से ओपन किया। अब क्या करेंगे कि आपके दोनों हाथ की हथेलियों को पैर के पंजे यानी हाथ की जो उंगलियां हैं इसको लेटर की तरह जैसे एनवेलप में डालते हैं ना, उस तरीके से ऐसे हमने फंसा लिया। इस तरीके से आपके घुटने बाहर हैं और शोल्डर अंदर की तरफ है, सामने देख रहे हैं, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखेंगे। सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने हिप्स को अप करेंगे और घुटनों को जितना हो सके उतना सीधा करेंगे, जिससे थाई से आपके पेट पर दबाव पड़ रहा है, इस चीज़ का ध्यान दें। और फिर उसके बाद सांस छोड़ते हुए वापस से आपने बैठ जाना है मलासन में। इसका अभ्यास मिनिमम एक मिनट कर लें और वैसे तो देखें तो 10 से 15 बार जितना आपकी स्ट्रेंथ हो अच्छी वैसी कर लें। सांस लेते हुए हिप अप और सांस छोड़ते हुए हिप डाउन, इस तरीके से सांस लेते हुए हिप अप। तो इसका अभ्यास आपको कब्ज में तो राहत देगा ही, साथ ही पेट पर जिनके बहुत जल्दी जल्दी गैस बन जाती है ना, उनमें भी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और देखिए कितना अच्छा थाइज और घुटनों के आसपास की मसल्स में आपके आप एक फायर फील कर रहे होंगे, जो कि मदद करेगा वहाँ की मसल्स को, मांसपेशियों को मजबूत बनाने में, इस तरीके से। अब बहुत से लोग इस तरीके से पैर को फंसा के करने, अभ्यास करने में असमर्थ होंगे, तो आप सिंपली मैट पर अपने हाथ को ऐसे रख दीजिए ताकि हिप्स को आप पुश कर सकें ऐसे। ये हो गया सेकेंड वेरिएशन। हिप्स को अप किया, घुटनों को पूरा ना सीधा कर पाए तो इस तरीके से हल्का सा टेढ़ा कर लें और फिर ऐसे ड्रॉप करें। सांस ले, फ्लोर को पुश करें, हिप को अप करें और सांस छोड़ें। ऐसा इतना अभ्यास अगर आप करने लगे ना तो पैर में तो कुछ ही दिनों में मजबूती आ जाएगी और खाना भी बहुत अच्छी तरीके से पचेगा और आप अपने खाने को एंजॉय करेंगे गिल्ट फ्री होके। अब बहुत से लोगों के लिए तो ये भी करना बहुत मुश्किल होगा, तो जो मलासन में मैंने आपको वेरिएशन बताया था ब्लॉक्स की मदद से, तो आपको सिंपली अपने ब्लॉक्स को ऐसे अपने हिप्स के नीचे रख लेना है, आराम से बैठ जाना है, हाथ को आगे रखना है। ये बुजुर्ग भी आसानी से कर सकते हैं, घुटनों में दर्द हो जिनको वो भी आसानी से कर सकते हैं। और सांस लिया, हिप अप, सांस छोड़ा, वापस से बैठ गए। सांस लिया, हिप अप और सांस छोड़ा, वापस से बैठ गए। देखा कितना आसान है, फ्लोर को बस पुश करना है और फिर वापस से ऐसे बैठ जाना। तो इसका अभ्यास अगर आप एक मिनट ना कर पाएँ तो शुरू शुरू में 10 सेकेंड कर लें, फिर थोड़ा टाइम बढ़ाएं, 30 सेकेंड कर लें, फिर थोड़ा टाइम बढ़ाएं, एक मिनट का अभ्यास हो गया। एकदम से एक मिनट का अभ्यास कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा। तो इन पॉस्चर्स का अगर आप अभ्यास करते रहते हैं ना, तो आपकी थाइस के अराउंड, हिप्स के अराउंड जो एक्स्ट्रा फैट इकट्ठा होती है, उन फैट को भी पिघलाने में बहुत मदद मिलेगी। अब इस पॉस्चर को हम कर देते हैं रिलीज और आराम से बैठ जाते हैं और रेस्ट करते हैं।
अब जो हम तीसरा पोस्चर कर रहे हैं ना, ये तो बड़ा ही आसान। दोनों पैरों को आराम से ऐसे आपने एक एक करके घुटनों से मोड़ लिया। दोनों घुटनों के बीच में आपने कंधों जितना फासला रखा। दोनों हाथों को बॉडी के पीछे रखिए, ऐसे झुकी हुई ना हो आपकी स्पाइनल कॉर्ड, इस ध्यान रखिएगा, या बहुत ऐसे पीछे हो गए हैं ये ध्यान रखिएगा। नाइसली आप आराम से ऐसे सीधे बैठे हैं, थोड़ा सा पीछे की तरफ झुक जाना है। कलाइयों को बॉडी की तरफ रखिएगा, उंगलियों को पीछे रखिएगा, ऐसे मत रख दीजिएगा, ऐसे रखिएगा हाथ को, और दोनों पैरों को ऐसे घुटनों से मोड़ लीजिएगा। इसका अभ्यास तो कोई भी कर सकता है, चाहे आपके घुटने में दर्द हो तो भी। अब सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए दोनों घुटनों को मैंने ड्रॉप कर दिया फ्लोर की तरफ ऐसे, और चेहरे को घुमा दिया। दोनों घुटनों को right side left side drop किया है तो चेहरे को राइट साइड ऐसे घुमा दिया, ऐसे, है ना, इस तरीके से। सांस लिया फिर से। अब दोनों घुटनों को मैं ड्रॉप कर रही हूँ राइट साइड, तो चेहरे को लेफ्ट कंधे की तरफ ऐसे ड्रॉप कर दिया। फिर से देखिए, ड्रॉप कीजिए, सामने देखिए, ड्रॉप कीजिए, फिर चेंज कर दीजिए। तो चेहरे को भी घुमाएंगे तो एक्स्ट्रा आपको बेनिफिट अपर बॉडी के भी मिल जाएंगे। देखिए, सांसों को सिंक्रोनाइज करके सांस लिया, सांस छोड़ा, drop your knee left, turn your head right shoulder. सांस लें सेंटर और सांस छोड़े, राइट ड्रॉप कर दिया, लेफ्ट देखा, सांस लिया, सांस छोड़ा। अब इस अभ्यास में आपको क्या करना है कि आपकी नाभि पर आपको ध्यान रखना है। नाभि कैसे एक दूसरी साइड दूसरी साइड जब पैर ड्रॉप करें ना तो कैसे मूव हो रही है ये भी आप महसूस करेंगे। तो ये सारे चीज़ें मैं आपको छोटी-छोटी इसलिए बता रही हूँ ताकि आप अपने प्रैक्टिस को और भी ज़्यादा अवेयर होकर अभ्यास करें। सांस लिया, सांस छोड़ा, सांस लिया, सांस छोड़ा। अगर आप पूरे घुटने को ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं तो जितना हो सके उतना ड्रॉप करें। और एक बात और बताऊं, आप जब अभ्यास करते करते ना कभी-कभी ऐसे होगा कि ऐसे आगे की तरफ फिसल गए, ये ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, फिसल जाएंगे ना, तो अपने हिप को वापस से पीछे की तरफ खींचिए और फिर से अभ्यास में लग जाइए। तो इसका अभ्यास तो आप कभी भी कर सकते हैं ऐसे, इस तरीके से। इसका अभ्यास भी आपको एक मिनट करना है। घुटना ड्रॉप करें तो सांस छोड़ दें, सेंटर आए तो सांस ले लें, फिर घुटना ड्रॉप करें तो सांस को छोड़ दें। इन सभी अभ्यासों को हर रोज़ जब आप योग का अभ्यास करते हैं तब कर लें या अलग से भी कभी भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ कोशिश करें कि आपका पेट खाली हो जब भी आप योग का अभ्यास करें। इनका सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग अगर आप इनका अभ्यास करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा। और सुबह सुबह आपको वो ट्रेनिंग, ट्रेनिंग भी देनी है ना, याद है ना आपको मैंने बताया था, आपकी बॉडी को आप ट्रेन भी कर पाएंगे इस तरीके से। अब दोनों पैरों को खोल लें और फिर रेस्ट करें।
दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है ताकि देश और दुनिया के किसी भी कोने में रह रहे हों आप आसानी से आपके घर के कंफर्ट जोन में रहकर इन क्लासेस को ज्वाइन कर सके। इन क्लासेस को कोई भी ज्वाइन कर सकता है, अगर आप बिगनर है, ऑलरेडी योगा का प्रैक्टिस करते हैं या कि फिर आपको कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीज़ है। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस में स्टूडेंट्स मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करते हैं और वो क्या-क्या सीखते हैं, अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, मेडिटेशन, अपने शरीर की क्लिनजिंग कैसे करनी है, यौगिक क्लिनजिंग की टेक्निक, साथ ही लाइफस्टाइल को बेहतर बनाने वाली कुछ टिप्स और साथ ही डाइट के बारे में भी गाइड किया जाता है। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को ज्वाइन करने के बाद मेरे स्टूडेंट्स की हेल्थ में बहुत ही ज़्यादा ट्रिमेंडस चेंजेस देखने के लिए मिले हैं और वो हेल्थ कंडीशन चाहे कैसी भी हो, जैसे कि आपकी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीजेज जैसे कि diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, depression की समस्या, एंग्जाइटी की समस्या, पीरियड्स मिस हो जाते हैं, पीसीओडी की समस्या, कंसीव नहीं कर पाते, रात में नींद आने की समस्या, वेट बढ़ाना है या घटाना है, ऐसी बहुत सी समस्याओं में उनको फ़ायदा भी मिला है और आज वो निरंतर योग अभ्यास करने में सफल भी हैं और सक्षम भी हैं। अगर आप इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से नहीं ज्वाइन कर पाते हैं, कोई बात नहीं, मैंने कुछ कोर्सेस इस तरीके से डिज़ाइन किए हैं जिसको आप अपने घर पे रह के अपने कंफर्ट जोन में इन वीडियोस को प्ले करके आसानी से हर दिन योग का अभ्यास कर सकते हैं और कितनी बार भी अभ्यास कर सकते हैं, कहीं भी अभ्यास कर सकते हैं। ये कोर्सेज को जब मैंने डिज़ाइन किया तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखा कि अगर कोई बिगनर्स भी इसका अभ्यास कर रहा है, शुरुआती की, शुरुआत की है आपने योग अभ्यास करने की, तो वो लोग भी आसानी से इसका अभ्यास कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप हर एक तरीके के आसन, प्राणायाम और मेडिटेशन को मैंने गाइड किया है इन सारी वीडियोस में। आपको करना क्या है, इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो नीचे आपको यहाँ पे मेरी Website मिल जाएगी W W W dot yogawithshaheeda dot com. अगर आप Website नहीं विजिट कर पा रहे हैं तो यहाँ पर मैंने ये एक व्हाट्सएप नंबर शेयर किया हुआ है। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको सिर्फ एक व्हाट्सएप करना है ताकि क्लास के बारे में आपको मेरी टीम के द्वारा सारी की सारी डिटेल भेज दी जाए। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। आप अभी मेरी Website विजिट करें और इस व्हाट्सएप नंबर पर एक व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो देखा आपने कितने आसान थे ना ये सारे योगाभ्यास, और लेकिन आपको इन अभ्यासों को निरंतर करना है। ये नहीं कि एक दिन किया, दो दिन किया और फिर छोड़ दिया। आपको खुद भी करना है और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी खूब मोटिवेट करना है कि वो योग का अभ्यास करें। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो से आपको कोई फ़ायदा मिला है, चूँकि आप अंत तक देख रहे हैं, तो ज़रूर इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को खूब फॉरवर्ड कीजिएगा ताकि उनको भी स्वास्थ्य लाभ मिले। अगर आप चाहते हैं आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं इन फ्यूचर, तो मुझे जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए कि अगली आने वाली वीडियोस जो है कौन से टॉपिक पर होनी चाहिए। मुझे बहुत खुशी होगी आपके बताए हुए टॉपिक पर वीडियोस बना के।
अपना खूब ख्याल रखिए। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी। नमस्ते।